हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करेंगे बिहार में जो है आंगनबाड़ी की वैकेंसी जो है निकाली गई है आईसीडीएस डिपार्टमेंट से। जी हाँ दोस्तों, सैंतालीस अलग अलग जगहों पे जो है वैकेंसी निकाली गई सेविका और सहायिका के पोस्ट पे। अगर आप आठवीं पास हैं, दसवीं पास हैं और आप एक महिला हैं तो आप जो है आंगनबाड़ी में सेविका सहायिका की वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। कैसे फॉर्म को भी अप्लाई करना है ये भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। सैलरी कितना मिलता है, एज क्या होनी चाहिए, कब तक लास्ट डेट है फॉर्म भरने का, पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो आइए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन के बारे में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो है निकल के आ रही है बिहार के लखीसराय डिस्ट्रिक्ट से। जी हाँ दोस्तों, जिला प्रोग्राम कार्यालय लखीसराय, समाहरणालय लखीसराय की देख सकते हैं नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और सेविका सहायिका चयन से संबंधित आवश्यक सूचना, यानी ये वैकेंसी जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल लखीसराय की है, यानी लखीसराय के जो भी विद्यार्थी हैं वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे इस वैकेंसी के लिए। यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं बताया गया फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो है ग्यारह नवंबर 2022 तक। कार्यालय अवधि में संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के कार्यालय में प्राप्त किए जाएंगे। यानी फ्रेंड्स जो आवेदन है आपको जो है आवेदन पत्र, अभी मैं आपको आवेदन पत्र भी दिखाऊंगा कि कैसे वो डाउनलोड करेंगे और उसको भर के और आपको जो है क्या क्या डॉक्यूमेंट्स अटैच करके भेजना है। तो आवेदन पत्र आप भरेंगे, ऑफलाइन है फॉर्म, और उसको भरने के बाद से आपको जो है जो विकास जो बाल विकास परियोजना पदाधिकारी है उसके कार्यालय में आपको जो है प्राप्त मतलब भेजना है, जमा करना है। आवेदन पत्र के साथ सभी शैक्षणिक प्रमाण पत्र, दस्तावेज, कागजात स्वप्रमाणित रहना चाहिए। संपूर्ण चयन प्रक्रिया आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका दो हज़ार उन्नीस के आलोक में किया जाएगा। इसमें कोई आपको एग्जाम नहीं होता है फ्रेंड्स। ये जो नियम बनाया गया ना मार्गदर्शिका दो हज़ार उन्नीस, इसमें बिना एग्जाम का आपका सिलेक्शन होता है। यानी फ्रेंड्स इसमें कुछ शर्त कंडीशन है, किस तरह से इसमें आपका चयन होता है उसको मैं अब आगे चलकर डिस्कस करूंगा। फिलहाल आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह नवंबर 2022 तक आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जहां पे भी रिक्त पंचायत में सीटों की संख्या दिखाई गई है। तो ये फ्रेंड्स देख सकते हैं इक्कीस दस दो हज़ार बाईस का ये नोटिफिकेशन जो है जिला प्रोग्राम पदाधिकारी लखीसराय के द्वारा जारी किया गया है। अब कहाँ कहाँ वैकेंसी है इसकी जानकारी देखिए यहाँ पे आपको जो है दिखाई गई है कि देख सकते हैं आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन हेतु रिक्त किससे संबंधित विवरण। यहाँ पे जो है आपका परियोजना का नाम बताया गया है, पंचायत का नाम बताया, वार्ड संख्या, केंद्र संख्या, पंच मतलब जो भी आंगनबाड़ी का केंद्र संख्या होता है वो बताया गया है, रिक्त पद बताए गए हैं, और वर्ग बाहुलता मतलब किसको वहां पे रिजर्वेशन मिलेगा, और आम सभा का स्थल कहाँ लगेगा, और यहाँ पे उसकी तिथि क्या है, समय क्या है, इसकी जानकारी बताइए। आम सभा क्यों, तो देखिए आम सभा में ही आपका सिलेक्शन होता है, उसमें जो है ऑफिसर्स आते हैं आम सभा के दिन, और वहाँ पे जो है आपका जो है क्वालिफिकेशन, आपके वार्ड और आपके जो मार्क्स है दसवीं में उसके बेस पे आपका जो सिलेक्शन होता है आम सभा का स्थल पे होता है। तो ये यहाँ पे इसलिए बताया गया। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स ये जो है आपका परियोजना का नाम है यानी डिस्ट्रिक्ट है, और यहाँ पंचायत का नाम दिया गया है, वार्ड संख्या किस किस वार्ड में जो है देखिए हर एक वार्ड में एक ही जो है आपका यहाँ पे वैकेंसी होती है। सेविका सहायिका यहाँ पे लिखा हुआ सेविका की है कि सहायिका की है, तो इसकी जानकारी। और यहाँ पे किसके लिए ज़्यादा वरीयता मिलेगा, मान लीजिए कुंदर जो है पंचायत का नाम है, वार्ड संख्या आठ में एक सीट है सहायिका की, और ये आंगनबाड़ी केंद्र संख्या है। इसमें पिछड़ा वर्ग के अगर महिला कोई आवेदन करती है तो सिलेक्शन होने का चांस ज़्यादा होता है। लेकिन अगर मान लीजिए पिछड़ा वर्ग कोई आवेदन नहीं किया, उसमें कर दिया दूसरा कोई कैटेगरी का, तो उसको भी रखा जाता है, ठीक है ना। और सामुदायिक भवन में इसका आम सभा का स्थल होगा इतने तारीख को दस बजे दिन में। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको समझना है। ये देखिए सूर्यगढ़, बड़हड़िया और हलसी, ये देख सकते हैं इन सब जगहों पे जो है सीट खाली है। हलसी यहाँ पे, उसके बाद से रामगढ़ चौक, ये सब जो है आप देख सकते हैं परियोजना का नाम है। पिपरिया, इसमें देखिए कितना जो है खाली है। ये सब आपको जो है वैकेंसी है जो कि आपको यहाँ पे देखना है। चलिए अब हम बात करते हैं इसमें जो है उम्र सीमा क्या है। तो देखिए उम्र सीमा बोला गया है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु रिक्त के प्रकाशन की तिथि के दिन 18 वर्ष, कम से कम 18 वर्ष, अधिकतम 40 वर्ष आपकी होनी चाहिए, और जिसका मूल प्रमाण पत्र उनके द्वारा आम सभा में ही उपलब्ध कराया जाएगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका अधिकतम पैंसठ वर्ष की उम्र तक कार्य कर सकेंगी। अगर आपकी 40 वर्ष पे जो है सिलेक्शन होता है तो आप पैंसठ वर्षों तक काम करेगी। अगर आपका 20 वर्षों पे सिलेक्शन होता है तो आप पैंसठ वर्षों तक काम करेगी। तो ये यहाँ पे जो है जानकारी बताई गई है। शैक्षणिक योग्यता बताया गया है कि आंगनबाड़ी सेविका के चयन हेतु शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक अथवा जो है अतिरिक्त विषयों पे छोड़कर जिसमें मानव संसाधन विभाग पंचायत शिक्षक नियोजन उत्तीर्ण होगी, अधिकतम योग्यता के लिए कोई प्राथमिकता नहीं दिया जाएगा। यानी कम से कम आप जो है केवल दसवीं पास हैं या समकक्ष तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर आप बारहवीं पढ़े हैं, ग्रेजुएशन पढ़े हैं तो आपको वरीयता नहीं दिया जाएगा। ये जानकारी हमें बोली गई है। और आंगनबाड़ी सहायिका के लिए जो है आठवीं बोला गया, आठवीं आप उत्तीर्ण हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मतदाता एवं निवासी होने की आपकी योग्यता होनी चाहिए। जिस भी पंचायत, जिस भी वार्ड से आप फॉर्म को भर रहे हैं वहां का जो है निवासी होना चाहिए और वहां का मतदाता में, वोटर में जो है आपका नाम दर्ज होना चाहिए। ये जानकारी यहाँ पे देख सकते हैं बताई गई। अगर आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैंने जो है Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Telegram से जो है आप उसे डाउनलोड इसे डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपने स्तर से भी पढ़ाई कर सकते हैं कि हाँ किस तरह की वैकेंसी है। यहाँ पे अयोग्यता बोली गई है, आवेदिका जिनकी आय बारह हजार रुपया उससे ज़्यादा है तो वो यहाँ पे मतलब उनका आवेदन जो है अयोग्य हो जाएगा। तो काफ़ी सारे टर्म कंडीशन है, बिना एग्जाम का सिलेक्शन होगा तो काफ़ी सारे टर्म कंडीशन सरकार यहाँ पे लगाई हुई है। जिनका परसेंटेज ज़्यादा है दसवीं में उनका सिलेक्शन होगा। अगर आप उस पंचायत से, उस वार्ड से हैं जिस वार्ड में वैकेंसी खाली है तो वहाँ के अगर कोई व्यक्ति आवेदन करेगा उसमें आपका एस सी एस टी भी देखा जाता है कि एस सी एस टी है कि किस में वहाँ पे रिजर्वेशन दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग भी सिलेक्शन यहाँ पे लोग करते हैं। अगर दो लोगों का सेम मैच होता है तो जिनकी उम्र ज़्यादा होती है, एज आयु सीमा, उनको जो है सिलेक्शन। तो काफ़ी सारे टर्म कंडीशन है सिलेक्शन का, बिना एग्जाम का होता है। तो आप फॉर्म को भर दीजिएगा और अगर आपका सब चीज़ सब चीज़ सही रहता है तो आप जो है ईजिली सिलेक्शन हो जाएंगे आपका। आवेदन पत्र की प्राप्ति, देखिए बोला गया है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के पद पर चयन हेतु विहित प्रपत्र में आवेदन पत्र, यानी जो आवेदन पत्र है यहाँ पे देखिए नीचे में आवेदन पत्र दिया गया है, ये आवेदन पत्र आपको भरना है। और भर के यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है कि संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के कार्यालय में जमा किया जाएगा। आवेदन पत्र विज्ञापन प्रकाशन से अगले पंद्रह दिन तक कार्यालय अवधि में प्राप्त किया जाएगा। प्राप्त आवेदन पत्र के आधार पर एक औपबंधिक मेधा सूची प्रकाशन एक सप्ताह के लिए किया जाएगा। तत्पश्चात आम सभा में आपत्ति दावा प्राप्त होती है तो आम सभा में उनका निराकरण किया जाएगा। यानी फ्रेंड्स आपको जो है फॉर्म हाथों हाथ ले जाके जमा कर देनी है। जो भी है आपका डॉक्यूमेंट्स उसके अकॉर्डिंग आप सही से फॉर्म भर के डॉक्यूमेंट्स अटैच करके और बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के कार्यालय में आप जो है फॉर्म को जमा कर देंगे। पंद्रह दिन तक आपको यहाँ पे लास्ट यानी ग्यारह नवंबर तक आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिस आवर में आपको अप्लाई करना है। इसके बाद यहाँ पे आम सभा लगेगा, अगर कोई आपत्ति विपत्ति है तो उसको जो है निपटारा किया जाएगा और फिर जो है फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट जो है जारी कर दिया जाएगा। आम सभा के बाद देखिए बोला गया कि सेविका सहायिका का चयन आम सभा में चयन समिति के अध्यक्ष की अध्यक्षता में की जाएगी। अध्यक्षता की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष की अध्यक्षता में आम सभा की जाएगी। और यहाँ पे देखते हैं संबंधित विज्ञापन को रद्द करने का अधिकार अधोस्थित के पास सुरक्षित रहेगा। ये भी जानकारी यहाँ पे बताई गई है। तो ये वैकेंसी अगर आप इंटरेस्टेड है तो फॉर्म को जरूर अप्लाई करिएगा। यहाँ पे आपको एज लिमिट वगैरह सब चीज़ बताया गया है। और यहाँ पे आपको देखिए ये फॉर्म है, इसी को भरना है। यहाँ पर पासपोर्ट साइज फोटो चिपकाएंगे। यहाँ पे आपको जो है जो भी आपका बाल परियोजना विकास पदाधिकारी है वहाँ पे उसका एड्रेस होगा वो आप लिखेंगे, पंचायत का नाम लिखेंगे, किस वार्ड संख्या से, केंद्र संख्या, पद का नाम, किस पद पे अप्लाई करने के लिए आप दे रहे हैं फॉर्म, और कौन सा केंद्र संख्या, आंगनबाड़ी का, वार्ड संख्या, पंचायत का नाम सब अच्छे से लिखेंगे। यहाँ हिंदी में नाम लिखेंगे, अपना पति का नाम लिखेंगे, पति का व्यवसाय वो क्या करते हैं, उसके वजह से ससुर, ससुर जी का क्या नाम है, ये चीज़ आपको बतानी है। जन्मतिथि यहाँ पे आपको लिखना है। क्या आप जनप्रतिनिधि हैं, यदि हैं तो अपना बताएंगे जनप्रतिनिधि, जैसे कि आप मुखिया, सरपंच वगैरह ये सब तरह का। फिर क्या आप कहीं का नियोजित हैं, ये सब। आवेदक की मासिक आय, आप जो है कितना कमाते हैं अभी फिलहाल, आप क्या करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप बता सकते हैं कि आप कितना कमाते हैं। रिक्त के प्रकाशन की तिथि, जिस दिन ये वैकेंसी जारी हुआ था, इक्कीस तारीख को जारी हुआ फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए इक्कीस तारीख डेट लिखा हुआ है, इक्कीस दस को जिस दिन जारी हुआ है उस दिन का आपका उम्र सीमा क्या हो रहा है उसकी जानकारी यहाँ पे मांगी जा रही है। तो जिस दिन ये वैकेंसी नोटिफिकेशन उसका उम, उस दिन आपका उम्र क्या है तो कैलकुलेट कर लेंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे। मतदाता सूची में परिवार, यहाँ पे जो मुखिया है आपके पति या ससुर, उनका अनु मतदाता सूची में क्या अनुक्रमांक है वो आप यहाँ लिखेंगे। मतदाता सूची में आवेदन की क्रम संख्या क्या है वो यहाँ लिखेंगे।
स्थायी पता आप लिखेंगे अच्छे से, शैक्षणिक योग्यता की जानकारी यहाँ पे बतानी है, दसवीं की जानकारी, आठवीं की जानकारी जो भी है। उसके बाद से यहाँ पे और कई सारे हाँ ना में आपको जो है जानकारी पूछी जा रही है, इसकी भी जानकारी आप यहाँ पे बताएंगे। यहाँ कैटेगरी बताना है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जो भी है, पिछड़ा जो भी है, ये अच्छे से बताएंगे। यहाँ पे आपका जो है शारीरिक के बारे में पूछ रहा है कि आप दिव्यांग हैं तो हाँ ना, उसको वजह से यदि है तो बताएंगे। वैवाहिक स्थिति आप जो है विधवा या परित्यक्ता या विवाहित या अन्य है जो भी है बताएंगे। ये फॉर्म भर के आपको फ्रेंड्स क्या करना है, ये रसीद प्राप्ति ये भी भरेंगे। जब आप फॉर्म अप्लाई कर देंगे ना तो वहाँ पे आपको एक रसीद प्राप्ति मिलेगा कि हाँ आपने फॉर्म को भरा हुआ है। तो ये दो पेज का पीडीएफ आप जो है तीन पेज का डाउनलोड करेंगे, प्रिंट करेंगे और इसको भर के इसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स है स्व अभिप्रमाणित करके आप जो है अपने उस जो है आंगनबाड़ी जो कार्यालय है वहां पे जाके जमा करेंगे। तो ये फ्रेंड्स वैकेंसी निकल के आ रही थी लखीसराय डिस्ट्रिक्ट से। आप अपने जिला का कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख सकते हैं, जैसे उसकी वैकेंसी आएगी मैं आपको जो है अवश्य रिप्लाई करूंगा और वहां पे आपको मैं बताऊंगा कि कब वैकेंसी जो है आपके जिला में आ रही है। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।